मैं यति महाराज आप सभी दर्शकों का दैनिक यति राशिफल चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको इस वीडियो में सूर्य के धनु राशि में गोचर करने से आपकी धनु राशि पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, यानी कि आपकी धनु राशि में सूर्य का अब गोचर हो रहा है, इसका आपकी राशि पर क्या असर पड़ेगा यह मैं बताऊँगा। साथ में वीडियो के अंत में उपाय भी बताऊँगा, कुछ और जानकारी भी दूँगा। सूर्य 16 दिसंबर को सुबह तीन बजकर अट्ठाईस मिनट पर वृश्चिक राशि से निकलकर गुरु की धनु राशि में प्रवेश करेगा और 14 जनवरी तक धनु राशि में ही गोचर करेगा और 14 जनवरी को मकर राशि में प्रवेश करेंगे तो पूरे देश में मकर संक्रांति का त्योहार बहुत हर्षोल्लास के साथ में मनाया जाएगा। सूर्य साल में जब भी धनु राशि में आते हैं तो अपनी सबसे कमजोर अवस्था में होते हैं, क्योंकि इस समय में सूर्य धरती से अपनी सबसे दूर की अवस्था में होते हैं और जब मकर राशि में प्रवेश करते हैं तो फिर से धीमे धीमे अपनी तेजी को प्राप्त करना शुरू कर देते हैं और धरती के निकट आना शुरू कर देते हैं। मेरा यह वीडियो चंद्र राशि पर आधारित है, इसलिए अगर आपकी जन्म कुंडली में जन्म की धनु राशि है तो मेरा यह वीडियो आपके लिए है और आप मेरा यह वीडियो पूरा बहुत ध्यान से देखें। अगर पसंद आए तो लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में सूर्य को बल प्रदान करने के लिए ओम सूर्याय नमः अवश्य लिखें। आपकी धनु राशि है और आपकी राशि का स्वामी गुरु है। गुरु का रंग पीला होता है और सप्ताह में गुरुवार का दिन होता है। गुरु का नग पुखराज है और गुरु कर्क राशि में उच्च के और मकर राशि में नीच के होते हैं। गुरु की दो राशियाँ हैं, एक आपकी धनु राशि और दूसरी जो सबसे अंतिम मीन राशि है वह होती है। आपकी धनु राशि के लिए सूर्य दसवें कर्म स्थान का स्वामी है और अब आपकी ही राशि में गोचर कर रहा है या आपकी राशि में गोचर चल रहा है। सूर्य आपकी राशि के स्वामी गुरु के मित्र है और अब आपके लग्न में प्रवेश करने से यह गोचर आपके लिए बेहद खास और बहुत महत्वपूर्ण रहने वाला है। सूर्य आपके व्यक्तित्व का तेज बढ़ाएगा, प्रभावशाली व्यक्तित्व में बढ़ोतरी करेगा, आप में जोश और ऊर्जा भरने का काम करेगा। सूर्य लेकिन आप में अपने बल, पद, धन, बुद्धि, विद्या, बड़प्पन का अहंकार भी जल्दी भर देता है और यही अहंकार आपके लिए घातक और पिछड़ने का सबब भी बनता है। इस गोचर के दौरान भी आप भले ही ऊर्जा से भरे रहे और भले ही आप सफलता दर सफलता पाते रहे, लेकिन अहंकार को अपने अंदर मत आने देना, वरना सूर्य के इस गोचर में हानि भी उठानी पड़ सकती है।
आपकी यश, मान और प्रतिष्ठा की एक नई गाथा इस गोचर में लिखी जाएगी। आप पर यह निर्भर करेगा कि आप किस तरह की अपनी छवि बनाकर दिखाना चाहते हैं। व्यापार में लाभ, उन्नति, नए सौदे या नया काम कुछ तो इस गोचर में करेंगे, वह अच्छा होगा और आपकी जमा पूंजी में भी बढ़ोतरी होगी। अगर आप राजनीति में हैं तो आपको उच्च पद प्राप्ति पद की प्राप्ति होगी या फिर सरकारी लाभ मिलने का प्रबल योग बनेगा। आपको अपनी छवि चमकाने का मौका मिलेगा। अगर आप खेल से संबंधित है तो भी आपको पदक या कुछ खेल पुरस्कार आदि मिलने के योग है। आपका पारिवारिक मामला बहुत साफ़ सुथरा और आपसी मेल मुलाकात और प्रेम सौहार्द से भरा रहेगा इस गोचर में। पारिवारिक सदस्यों की उन्नति और तरक्की के समाचार मिलेंगे, जिससे परिवार में खुशियाँ बढ़ेगी, परिवार में भाई बहनों का साथ और सहयोग मिलेगा। निश्चित ही इस गोचर के दौरान आप अपने भाई बहन के लिए कुछ अच्छा और लाभ पहुँचाने का काम कर सकेंगे। आपको पारिवारिक रूप से एक समृद्ध और सफल व्यक्ति के रूप में इस गोचर के दौरान देखा जाएगा। अगर आप विवाहित है तो सूर्य की सप्तम दृष्टि आपके जीवन साथी स्थान पर रहेगी। यह दोनों प्रकार से शुभ, अशुभ फल प्रदान करने वाला रहेगी। आपका जो आपके जीवन साथी के साथ में अनेक मुद्दों पर वैचारिक मतभेद रहने वाले हैं, फिर भी आपसी प्रेम और विश्वास में कमी नहीं आएगी। प्रेम प्यार निर्बाध रूप से चलता रहेगा और प्रेमी अपने शादी की बात घर में चला सकेंगे। इस समय शनि की साढ़े साती भी आपको चल रही है और साढ़े साती का अंतिम ढैया चल रहा है। यह शनि की साढ़े साती उनतीस अप्रैल 2022 को समाप्त हो जाएगी। इस समय में शनि की काफ़ी मेहरबानियाँ आप पर रहेगी, जिसका लाभ मिलेगा। लेकिन शनि से मिलने वाले लाभ के लिए ज़रूरी होगा कि आपकी जन्म कुंडली में भी शनि शुभ स्थान में हो और शुभ फल दे रहा हो। वैसे शनि जब आपके दूसरे भाव में गोचर करता है तो अपनी तीसरी दृष्टि से आपके चौथे सुख संपत्ति स्थान को देखता है और दूसरे भाव में बैठा शनि पैतृक संपत्ति का लाभ देता है। लेकिन चौथा स्थान माता का भी होता है, इसलिए माता से मतभेद बने रहते हैं। जीवन में सुख में भी थोड़ी कमा कमी रहती है।
कुल मिलाकर यह गोचर आपके लिए अच्छा बीत जाएगा। मैं आपको उपाय भी बता रहा हूं, आप चाहें तो वह कर सकते हैं। आपकी धनु राशि का 2022 का संपूर्ण वार्षिक राशिफल मैंने YouTube के मेरे दैनिक यति राशिफल चैनल में पोस्ट कर दिया है। आप भी देख सकते हैं कि आपका आने वाला साल, नया साल कैसा बीतेगा। इसके अलावा आपकी कुंडली में सूर्य कमजोर है और शुभ फल नहीं दे रहा है तो आप अपनी कुंडली किसी विद्वान ज्योतिषी को बताकर सूर्य का उपाय करेंगे तो इसका लाभ आपको जरूर मिलेगा। आपकी धनु राशि है और आपकी कुंडली के अनुसार आपके इष्ट देव विष्णु भगवान और लक्ष्मी जी है। आप अगर अपने जीवन में सफलता पाना चाहते हैं तो भगवान विष्णु और लक्ष्मी जी की पूजा अर्चना करें, केले के पेड़ का पूजन करें, गुरुवार को इष्ट देव को केले का भोग लगाएं और केले बांटें। अगर आपकी कुंडली में गुरु कमजोर हो तो चने की दाल दान में करें। पीली हल्दी की गांठ पीले कपड़े में बांधकर अपनी दाहिनी भुजा पर बांधे। गुरुवार का व्रत या फिर उपवास करें। गुरु, साधु, संत, फकीर की सहायता करें, उनका भूलकर भी अपमान न करें। गुरुवार को हो सके तो कॉपी, किताब, कलम, नोटबुक आदि बच्चों में बांटें और गुरुवार को घी या फिर केसर का तिलक लगाकर घर से बाहर काम पर निकले। धनु राशि है आपकी, इसलिए आपको धार्मिक कार्यों में कुछ न कुछ दान, चंदा जैसी जितनी हेल्प हो सके आपको करना चाहिए। अब मैं इस गोचर के दौरान आपको उपाय बता देता हूं कि आप रविवार को घर के इष्ट देव को या फिर भैरवनाथ जी को जलेबी या फिर इमरती का भोग लगाए। इससे जो सूर्य का धनु राशि में यानी आपके राशि में गोचर चल रहा है वह अच्छा फल देगा। यह था आज के वीडियो में सूर्य के धनु राशि में गोचर से आपकी धनु राशि पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा की जानकारी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में सूर्य को बल देने के लिए ओम सूर्याय नमः अपने अवश्य लिखें। अगले वीडियो में मैं अन्य ग्रहों के राशि परिवर्तन के बारे में जानकारी दूंगा। तब तक जय जिनेंद्र।